हेलो दोस्तों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं engine oil grade के बारे में। जब भी हम कार की सर्विस कराते हैं, बाइक की सर्विस कराते हैं, तो हमें Lubricating oil की जरूरत पड़ती है, जिसे हम मोबिल ऑयल भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये मोबिल ऑयल जो आता है इसके ऊपर एक ग्रेड लिखा होता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है पंद्रह डब्ल्यू चालीस, ठीक है, फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी। तो ये जो ग्रेड है हमारे पास, ये इसका मतलब क्या है? ठीक है, हमें मतलब नहीं पता होता, लेकिन ये हमेशा आपके सामने आता है, तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, अलग-अलग कंपनीज अलग-अलग अपना ब्रांड निकालती हैं, तो उसमें अलग-अलग कोड लिखे हुए हैं, तो उसको आज हम समझने वाले हैं। तो जैसे ये है हमारे पास एस ए ई, ठीक है, वेल्वोलिन का है ये S A E ten W thirty, ये लिखा हुआ है इस पे ग्रेड। तो इसका मतलब क्या है, इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि विस्कोसिटी क्या होती है। देखिए, विस्कोसिटी वो है प्रॉपर्टी जो किसी भी Fluid को, ठीक है, रोकती है चलने से, ठीक है, रेजिस्टेंस पैदा करती है। जैसे फ्लो कर रही है कोई चीज, उसको उल्टा रोकती है। तो जितनी ज्यादा विस्कोसिटी किसी चीज की होगी तो उतनी ज्यादा रुकावट पैदा होगी चलने में, ठीक है, रेजिस्टेंस होता है फ्लो का। तो हमारे पास जैसे कि आप देखिए शहद है, ठीक है, हनी है, जब हम उसको पोर करते हैं, किसी चीज में डालते हैं, तो वो थोड़ा टाइम लेता है, ठीक है, उसे मूव करने में टाइम लगता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, इसको हनी को जब हम पोर करेंगे तो डालेंगे तो ये टाइम लगता है इसको नीचे आने में, तो धीरे धीरे ये पोर होता है, आगे आता है। लेकिन हम जब पानी को डालते हैं तो पानी की विस्कोसिटी कम होने के कारण ये बिल्कुल रेजिस्ट नहीं करता, आराम से पानी फ्लो करता है, ठीक है। लेकिन हनी जो है वो रेजिस्ट कर रहा है, तो इसकी विस्कोसिटी हनी की ज्यादा है और पानी की कम है। इस तरह हम क्या है, विस्कोसिटी को समझ सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे जैसे अलग-अलग ग्रेड के ऑयल हैं तो इनकी विस्कोसिटी अलग-अलग है। तो हमारे पास इसलिए ग्रेड्स को समझना जरूरी हो जाता है क्योंकि इसकी विस्कोसिटी अलग-अलग होती है। तो आप इसकी पोरिंग के देखिए, स्टाइल देखिए अलग-अलग है, किस तरह से रेजिस्टेंस फ्लो हो रही है, तो फ्लो अलग-अलग तरीके का है, तो इसको समझना काफी इजी हो जाएगा आपके लिए। देखिए, हमारे पास लुब्रिकेंट जरूरी क्यों है ये भी देख लें। इंजन के अंदर देखिए हमारे पास रोटेटिंग पार्ट्स बहुत ज्यादा है, तो इस पिस्टन की बात करें तो पिस्टन में हमारे पास बहुत ज्यादा फ्रिक्शन होता है, तो इस फ्रिक्शन के कारण हीट प्रोड्यूस होती है, उस हीट को कम करने के लिए हम Lubricating oil यूज करते हैं, ठीक है। तो हमने एक ऐड देखी होगी जो कैस्ट्रोल की आती होती है, तो उसमें हम दिखाते हैं कि ये देखिए कि यहाँ पे हमारे पास है Lubricating oil और जहां पे नहीं है, फ्रिक्शन ज्यादा है वहां पे और यहाँ पे नहीं है, दोनों को कंपैरिजन करके दिखाया है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ देखिए Lubricating oil एक और काम क्या करता है कि कार्बन को पार्ट्स के ऊपर जमने नहीं देता, ठीक है। जो पिस्टन है हमारे पास यहाँ पे देखिए, तो पिस्टन यहाँ पे आ, इसके पास कार्बन ऊपर जमा हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है, लेकिन ये रोक रहे हैं उसको, ठीक है। तो ये एक और इसका ये भी काम है। तो यहाँ देखिए हमारे पास इसमें भी दिखा रखा है वही चीज कि जब हम इंजन को स्टार्ट करते हैं तो रात को हमने खड़ा कर दिया लाके बाइक को, तो अगर वहां पे Lubricating oil ना हुआ, ठीक है, और ना होने के कारण क्या होगा, फ्रिक्शन ज्यादा होगी, ठीक है, उसके कारण प्रॉब्लम आएगी। तो हम समझेंगे sae 10w-30 है क्या। एक लास्ट चीज विस्कोसिटी के बारे में समझ लें, लिक्विड की, ठीक है, लिक्विड की विस्कोसिटी जो होती है, कम टेम्परेचर जब भी होगा तो उसकी विस्कोसिटी ज्यादा होगी, मतलब गाढ़ापन उसका ज्यादा होगा। और जब भी टेम्परेचर राइज करता है तो उसकी विस्कोसिटी कम हो जाती है और उसका फ्लो जो है वो ज्यादा होने लग जाता है। इसकी एग्जांपल आप थोड़ा सा देखना, जब भी आप Lubricating oil डलवाते हो ना तो आप उसको देखना ध्यान से, तो उसका जो फ्लो है वो अलग तरीके का होता है, ठीक है। जब उसकी देखो गाढ़ापन, हम ये हिंदी में अगर कहें तो गाढ़ापन थोड़ा ज्यादा होता है, तो विस्कोसिटी जो है वो उसकी ज्यादा होती है। तो लेकिन जब उसमें इंजन में जाता है और उसमें ज्यादा फ्रिक्शन होने के कारण हीट प्रोड्यूस होती है, हीट प्रोड्यूस होने के कारण टेम्परेचर राइज होता है, टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ता है तो उसकी क्या होती है, विस्कोसिटी कम हो जाती है, मतलब वो गाढ़ापन उसका कम हो जाता है। वो गाढ़ापन कम देखने को मिलता है। देखिए जब आप सर्विस दोबारा करवाते हैं तो आप उसी ऑयल को जब दोबारा देखते हैं नीचे से निकलते हुए तो बड़ा ही बहुत, अ, मतलब अलग तरीके से फ्लो हो रहा होता है, वो जल्दी फ्लो कर रहा होता है, उसकी विस्कोसिटी कम हो चुकी होती है। इसको भी आप ध्यान में रखें। कि अब देखते हैं SAE क्या है। SAE की फुल फॉर्म है सोसाइटी ऑफ ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स। तो ये इसका मतलब है ये स्टैंडर्ड तैयार करते हैं, अलग-अलग स्टैंडर्ड है। तो ये हमारे पास मोस्टली यही चलते हैं, इनके ये ग्रेड रखे हुए हैं, इन्होंने कोड रखे हुए हैं उसके लिए। तो स्टार्टिंग वाला ये 10 है, जो 10 का मतलब W से पहले 10 है ना, तो 10 का मतलब क्या है, ये विस्कोसिटी से रिलेटेड है। जब इंजन बंद है, ठीक है, अभी आपने स्टार्ट करना है तो आपको क्या चाहिए कि वो इंजन ये है, अब मान लो आपने रात को, अ, रख दिया बाइक को, अब बाइक जब खड़ी है तो इंजन क्या है, ठंडा है। इंजन ठंडा हो गया तो उसके अंदर लुब्रिकेटिंग भी, ऑयल भी ठंडा हो जाएगा। अगर ऑयल ठंडा हो गया, ठीक है, और जब आपने स्टार्ट करना है तब वो इंजन के पार्ट्स के पास ना पहुंचा जल्दी से, ठीक है, क्या होगा, ठंडा होने से वो गाढ़ा हो जाएगा। गाढ़ा अगर हो गया और वो पार्ट्स के पास ना पहुंचा तो वही होगा, फ्रिक्शन ज्यादा होगी, हीट होगी और वो सीज भी कर सकता है। तो ठीक है, तो ये 10 जो है हमें विस्कोसिटी बता रहा है कि जब वो इंजन बंद है तब, ठीक है, ये वैल्यू नहीं है, ये याद रखना, विस्कोसिटी की वैल्यू नहीं है, ये ग्रेडिंग है।
ठीक है, ये विस्कोसिटी नहीं बता रहा, तो ग्रेडिंग बता रहा है, ग्रेडिंग रखी हुई है, वो मैं आपको बताऊंगा अभी कैसे ग्रेडिंग इन्होंने रखी हुई है। डब्ल्यू का मतलब है विंटर, तो ये डब्ल्यू मोस्टली हम हमारे एरिया में इंडिया में हम क्या करते हैं कि डब्ल्यू वाला ही यूज करते हैं, वो कारण अभी मैं आपको बता रहा हूं। देखिए थर्टी, थर्टी वो है वो कोड जब इंजन स्टार्ट होने के बाद रनिंग कंडीशन में आ जाता है तो उस टाइम उसकी विस्कोसिटी कितनी होगी, ठीक है। क्योंकि देखिए जब आप चलाओगे बाइक को तो ऑब्वियस टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसकी विस्कोसिटी कम हो जाएगी, लेकिन इतनी, इतनी भी ना कम हो जाए ना कि वो पता लगे पार्ट्स के साथ चिपके ही ना, पार्ट्स के साथ चिपकने की बजाय पानी की तरह नीचे आ जाए तो वो तो काम खराब हो जाएगा। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, इनकी कोडिंग करी हुई है, हमें देखा हुआ है कि किसकी कहाँ पे विस्कोसिटी कितनी होगी। अब देखो जैसे टेन डब्ल्यू थर्टी, इसको पूरा और समझते हैं। यहाँ पे इस जो हमारे पास फोटो है इससे आपको समझ आ जाएगा। देखिए इसका लिखा हुआ है S A E zero W, ठीक है, ये लिखा हुआ है। इसके देखिए डब्ल्यू के बाद कोई है ही नहीं है, क्यों? क्योंकि हमारे पास इसमें क्या है, विंटर, ये जो है ये सिर्फ विंटर में यूज होने वाला है, ठीक है, विंटर कंडीशन में यूज होने वाला है। माइनस दस से और माइनस फोर्टी तक जा रहा है। और देखिए यहाँ जीरो यहाँ फाइव, जैसे जैसे ये बढ़ रहा है तो जीरो से फाइव, फाइव से टेन, टेन से फिफ्टीन, तो देखिए टेम्परेचर की रेंज अलग अलग हो रही है, टेम्परेचर की रेंज अलग अलग हो रही है, तो इस, इसके अकॉर्डिंग ये चलेगा, ठीक है। तो ये विंटर कंडीशन जहां पे बहुत ज्यादा विंटर है, जहां पे मतलब गर्मी का नाम ही नहीं, जिस एरिया में गर्मी का नाम ही नहीं है, तो वहां पे ये वाले ग्रेड वाले ऑयल यूज होते हैं। और जहां पे सर्दी का नाम ही है, सिर्फ गर्मी गर्मी पड़ रही है, तो वहां पे ये वाले हैं, ठीक है। वहां पे देखिए ये डब्ल्यू ही खत्म कर दिया यहाँ पे, एस ए थर्टी, फोर्टी और फिफ्टी, बस ये रख लिए। तो ये यहाँ पे देखिए टेम्परेचर की रेंज, तो यहाँ से ये जीरो से ऊपर ही है, तो पांच, पांच डिग्री से ऊपर ही चल रहा है ये तो, और ये कितने तक, पचास डिग्री तक जा रहा है। तो ये कंडीशन कौन सी है, जो आउटसाइड कंडीशन होगी उसके अकॉर्डिंग है। हमारे पास यहाँ पे देखिए, अब ये, ये जीरो डब्ल्यू ट्वेंटी वाला देखो, तो ये इसकी रेंज माइनस चालीस से लेके बीस डिग्री तक है। अब इंडिया में हमारे पास टेम्परेचर देखो, मैक्सिमम कई बार पचास डिग्री तक भी चला जाता है, और हमारे पास अगर सर्दियों में बात करें तो जीरो के आसपास भी रह जाता है। तो हमें उस हिसाब से ग्रेडिंग देखनी पड़ती है ऑयल की, कौन सा हमारे पास सही रहेगा। अब देखिए इसका टेम्परेचर रेंज देखो और इसका देखो, तो टेन डब्ल्यू थर्टी का देखो ये रहा, यहां से शुरू हो रहा है माइनस पच्चीस और यहाँ थर्टी डिग्री तक। और ये वाला देखिए, ये वाला हमारे पास माइनस ट्वेंटी फाइव से लेके और ये हो रहा है चालीस तक। तो मोस्टली ये वाला ग्रेड हमारे पास ऑयल यूज करते हैं हम।
ठीक है, ये हमारे पास टेम्परेचर आउटसाइड का बता रहे हैं कि किस तरह से है। तो हमारे पास अब विस्कोसिटी की बात करें, आप कहोगे विस्कोसिटी कितनी है, ये तो फिर भी नहीं पता लगा। तो विस्कोसिटी एक्चुअली क्या होता है कि ये इंजीनियर्स जो होते हैं वो तो विस्कोसिटी के यूनिट्स भी जानते हैं, लेकिन जो आम लोग हैं जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड नहीं है, जिनको विस्कोसिटी की वैल्यूज नहीं पता, तो इसलिए वो ग्रेडिंग कर दी उन्होंने, विस्कोसिटी तो बता नहीं सकते। अब विस्कोसिटी के लिए यहाँ पे देखो, अब अलग अलग टेम्परेचर पे अलग अलग विस्कोसिटी है। देखिए 15W वाले की तो यहाँ पे विस्कोसिटी चेंज हो रही है सारी। तो इस ग्राफ से आप देख सकते हैं कि किसकी विस्कोसिटी कितनी है। तो इसलिए ये ग्रेडिंग जो है, यहाँ पे ग्रेडिंग जो है वो हमें विस्कोसिटी के बारे में बताएगी, लेकिन ग्रेडिंग के हिसाब से हमें ग्राफ देखना पड़ेगा। ये नहीं है कि यहाँ पे 30 है तो ये विस्कोसिटी को सीधा सीधा शो कर रहा है। ये विस्कोसिटी को नहीं, यूनिट नहीं है ये कोई विस्कोसिटी का, ये सिर्फ एक इन्होंने कोड रखा हुआ है, ठीक है, अपने प्रोडक्ट का कोड रखा हुआ है, उस हिसाब से जिस हिसाब से विस्कोसिटी है उस हिसाब से हमने कोड रखे हुए हैं, ठीक है। तो ये सारा कुछ था Lubricating oil की ग्रेडिंग के बारे में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज समझ आई होगी। अगर समझ आई है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और कमेंट में बताएं कि आपको समझ आया या नहीं आया। Thank you, thank you so much.
मेरी बनाई हुई और वीडियो देखना चाहते हैं तो सर्च बॉक्स में लिखिए टॉपिक का नाम और साथ में लिख दीजिए gear institute, तो अगर मैंने उस टॉपिक पे वीडियो बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी।